नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है Shivay Astrologer में। हमारी जो चर्चाएं चल रही है वो चल रही है गुरु के राशि परिवर्तन के ऊपर। आप सभी को ज्ञात है कि गुरु का जो राशि परिवर्तन है वो 30 मार्च 2020 को धनु राशि से राशि परिवर्तन करके मकर राशि में होगा। ये एक छोटा सा गोचर होगा। इसमें जो गुरु देवता जो है वो 3 डिग्री और 10 मिनट तक जो है मकर राशि में आएंगे और उसके बाद यहाँ से वक्रीय होते हुए वापस चले जाएंगे और अपनी मूल त्रिकोण राशि धनु राशि में चले जाएंगे। तो ये जो 3 महीनों का समय रहेगा जिसमें 45 दिन सीधे चलेंगे और 45 दिन वक्रीय चलेंगे, तो उनका क्या इफेक्ट होगा। और इसमें जो महत्वपूर्ण जो बात है, महत्वपूर्ण बात का तात्पर्य ये होता है कि यहाँ पे अगर किसी ऑर्डिनरी दूसरी राशि में होते तो हम इसका आकलन अलग तरीके से लगाते, लेकिन क्या होगा कि ये जो गुरु है वो नीच का हो जाएगा, यानी कि हमारे जो जीवन है, कोई भी व्यक्ति हो उसके लिए गुरु जो है बहुत योग कारक होता है, क्योंकि गुरु एक तो नैसर्गिक शुभ ग्रह है, हमारे वृद्धि का कारक होता है और हमारे जीवन में जितने भी लाभ उत्पत्ति है वो कहीं ना कहीं गुरु से जुड़ी हुई है। तो इसलिए अगर हमारी जन्म कुंडलियों में गुरु कहीं ना कहीं गोचर में नीच का हो जाता है तो हमें अशुभ परिणाम भी भोगने पड़ते हैं। और अगर वो हमारी जन्म कुंडली में किसी योग कारक भाव में अशुभ हो जाए तो आज जो हमारा चर्चा का विषय है वो कन्या लग्न है। इससे पहले हमने मेष लगन से लेकर सिंह लगन तक के सभी वीडियो बनाए हैं। तो आपका अगर और आपके परिवार के किसी व्यक्ति का वो लगन है मेष लगन से लेके सिंह लगन तक के लगनों में, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं जिसका लिंक इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ज्योतिष में वास्तु से संबंधित और हर तरह के बड़े से बड़े अच्छे वीडियो और कुंडली पे फलादेश किए हुए वीडियो आपको मिलेंगे, तो आप सब उनका आनंद लीजिए। इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि भाई हमारे ऊपर क्या परिणाम रहता है और हमसे जुड़े हुए जो लोग हैं उनके ऊपर क्या परिणाम इसका देखने को मिलेगा। तो कन्या जो लग्न है, कन्या जो लग्न है वो बुध देवता का है और कन्या लग्न के अंदर गुरु जो है वो पंचम घर में आपके यहाँ पे नीच के हो जाएंगे। कन्या लग्न में गुरु जो है वो चतुर्थेश होते हैं और आपके सप्तमेश होते हैं, यानी कि दाम्पत्य सुख के और प्रॉपर्टी के, धन संपत्ति के मालिक होते हैं। और वो ग्रह जो है वो इतने दिन बड़े राजयोग में थे क्योंकि वो हंस नाम का पंच महापुरुष योग बना के बैठे थे चतुर्थ भाव में। प्रॉपर्टी भी दे रहे थे, लाभ भी दे रहे थे, एजुकेशन में भी लाभ दे रहे थे, हर तरह से व्यापार में वृद्धि कर रहे थे। लेकिन 30 मार्च के बाद वो वक्रीय होंगे तो वो क्या करेंगे, पंचम भाव में चले जाएंगे। तो अगर हम प्रॉपर्टी की अगर हम बात करते हैं या फिर अगर हम ये देखते हैं कि भाई हमारा व्यापार की सातवां घर है इसका, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे पांचवें घर में जा रहा है तो हमें कंपिटिटरों को लाभ दे रहा है, हमें नुकसान का योग बना रहा है। तो इस तरह से इसके आकलन हो गए। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़े से ये आकलन बता देता हूँ कि आप जब अपने जन्म कुंडली में इसका फलादेश करते हो, देखिए गोचर का जब आप फलादेश सीखते हो, देखते हो, करते हो, तो आपको बहुत ही महत्वपूर्ण कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये नहीं है कि मैं वीडियो प्रारंभ करूं और आपके जो भी अशुभ परिणाम है, अशुभ परिणाम है वो सब बता दूं। देखिए हर चीज को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि किसी भी प्रॉब्लम को समझने से वो प्रॉब्लम आदि हो जाती है और फिर हमें पता चलता है कि हाँ हर व्यक्ति के जीवन में अलग अलग गोचर के परिणाम होते हैं, क्योंकि आपकी कन्या लगन है तो आपके भाई की भी कन्या लगन हो सकती है, आपके मित्र की भी कन्या लगन होती है। दोनों के लिए गुरु का जो गोचर है वो पंचम घर में ही होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि दोनों के एक जैसा परिणाम हो। तो इसी प्रकार आप जो है इसको थोड़ा सा समझे। सबसे पहले गोचर के जो परिणाम होते हैं वो डिपेंड करते हैं हमारे लग्नेश के ऊपर और हमारी जन्म कुंडली के चंद्रमा के ऊपर, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है और लग्नेश इस जन्म कुंडली का मालिक है। अगर मालिक ही कहीं अशुभ पड़ा है, मालिक ही कहीं दुविधा में है, मालिक ही कहीं जो कमजोर पड़ा है, तो गोचर में होने वाली घटनाओं का फल जो है ज्यादा होगा। जैसे आपका कोई खेत है या आपकी कोई जमीन है जहाँ के मालिक हैं और आप आप उस जमीन को देखते नहीं हैं, आप उस जमीन के केयरिंग नहीं कर रहे हैं, तो लोग वहाँ पे कचरा भी डालेंगे, कोई कब्जा भी कर लेगा, कोई कोई नुकसान भी, बरसात में, आंधी में, तूफान में कभी कुछ ना कुछ घटनाएं वहाँ पे होगी। लेकिन आप अगर प्रॉपर वहाँ पे केयरिंग करोगे तो कभी तकलीफें नहीं आएगी और हर और आसानी से आप मिल जाओगे। तो लग्नेश अगर आपकी जन्म कुंडली का शुभ बैठा है, शुभ स्थानों में है और कहीं ना कहीं वो योगकारक जगहों पे बैठा है, जिसमें कि हम योगकारक जगहों का आंकलन ये ले, लगन में बैठा हो, सेकंड हाउस में, द्वितीय तृतीय भाव में बैठा हो, चतुर्थ में बैठा हो, पंचम में बैठा हो और छठे में भी आप ये मानिए कि छोटी मोटी बीमारी के तो योग देगा, लेकिन काम काज में अच्छा है। सप्तम में हो, नवम में हो, दसम में हो, लाभ घर में हो, इन ग्रहों में अगर कहीं ना कहीं आपका लग्नेश हो और आपका लग्नेश नीच का नहीं हो, आपके लग्नेश के साथ कोई अशुभ ग्रह नहीं बैठा हो, तो आप ये मानिए कि आपको बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे। आपका लग्नेश मजबूत है तो गोचर में जो घटनाएं होगी उसमें आपको लाभ रहेंगे। इसके पश्चात जो महत्वपूर्ण है वो है चंद्रमा। अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा, चंद्रमा क्या है, मन का कारक है, तो हमें कॉन्फिडेंस देता है। अगर वो अच्छी जगह विराजमान है, अच्छे ग्रहों के साथ है, जैसे इस जन्म कुंडली में उच्च ग्रहों के नवम भाव में विराजमान है, जातक बहुत ही ज्यादा आत्मबली होगा और जातक का मनोबल भी ऊंचा होगा, पिता का भी सपोर्ट मिलेगा। तो इस तरह से अगर चंद्रमा बली है तो फिर आपको गोचर में होने वाली घटनाओं में शुभ गोचर होगा तो बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे और अशुभ गोचर होगा तो आपको बहुत ही कम, कम से कम अशुभ परिणाम आपको मिलेंगे। ये तो होता है एक बेसिक पॉइंट जिसको आपको समझना जरूरी है। तो इस प्रकार आप अपनी जन्म कुंडली में लग्नेश को और चंद्रमा को दोनों को फलादेश कर लेना है कि भाई दोनों अगर अच्छे हैं तो मुझे परिणाम अच्छे रहेंगे। उसके पश्चात आपको देखना है कि जो महादशा चल रही है, जैसे यहाँ पे इस जन्म कुंडली में मंगल की महादशा चल रही है, तो आपको देखना है कि महादशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा। इसमें आप प्रत्यंतर वो ले लीजिए, वहां पे ज्यादा लाभ है क्योंकि ये छोटा गोचर है। तो आपको देखिए कि कौन से प्रत्यंतर से संबंध बनेगा और उस प्रत्यंतर से संबंध बनेगा उससे संबंधित ही मिले जुले हमें परिणाम मिलेंगे। तो ये छोटा सा आकलन अगर आप कर लेते हो तो आपको फिर लाभ रहेगा। अब आप फलादेश पे आते हैं कि पंचम घर में यानी कि पंचम घर जो है वो किन किन चीज़ों को दिखाता है और वहां पे अगर गुरु हमारा नीच का हो रहा है तो क्या क्या इफेक्ट और परिणाम मिलने के योग बनते हैं। सबसे पहले तो क्या होगा कि अगर कोई छोटा बच्चा है तो उसके लिए पंचम घर दिखाता है हेल्थ से संबंधित, तो जातक को हेल्थ में दिक्कत आएगी क्योंकि चतुर्थ का मालिक था और पंचम घर में नीच का हुआ है। चतुर्थ घर जो है वो वैसे ही हेल्थ की रिकवरी को रोकता है, लेकिन यहाँ पे गुरु एक घर आगे आया है तो धन में तो आया है, लाभ में तो आया है, लेकिन वहां पे भी नीच का हो गया, तो यानी कि यहाँ पे वो अशुभ परिणाम देगा, तो जातक को हेल्थ इश्यूज आने के योग बनेंगे। इसके बाद अगर वो पढ़ाई कर रहा है तो जातक को यहाँ पे पढ़ाई में भी अचानक क्या होगा कि वो पढ़ते पढ़ते उसके नंबर कम आएंगे, उसकी जो गुणवत्ता है, जो चातुर्यता है, जो तेजस्वी होने की जो गुण है उसके अंदर, वो अचानक आपको कम होने नजर आएंगे। और, और इस समय पे अगर कोई एग्जाम है, कोई पेपर है, तो अचानक वहां पे बहुत ही कम नंबर मिलेंगे और वहां पे अचानक कोई ना कोई अशुभ परिणाम भी होने के योग बन सकते हैं। ये होता है एक पढ़ाई से संबंधित। और इसके पश्चात अगर कोई जातक या कोई जातिका प्रेम संबंधों में है तो उनके लिए एक प्लस पॉइंट है, लाभ का योग बनता है। क्योंकि जब गुरु धनु में गोचर किया था तब उसने क्या किया, सप्तमेश का भी मालिक है गुरु, तो सप्तमेश का संबंध चतुर्थेश से होता है, तो वैवाहिक जीवन में रुकावटें और परेशानियां या फिर तनाव या आप ये माने कि अलग होने का योग बनाता है। लेकिन क्या होगा कि ये जो गुरु है वो कुछ समय के लिए इस घर को छोड़ के इसमें आएगा, तो वो जो परेशानियों का समय है वो कम हो जाएगा। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जातक का यहाँ पे प्रेम संबंधों में प्रेम विवाह के योग बना देगा, तो ये एक प्लस पॉइंट भी होगा गुरु का यहाँ पे नीच का होने का। और ये सबसे ज्यादा लाभ रहेगा जब वक्रीय होगा गुरु, तब जातक को वहां पे विवाह होने के योग जल्दी से जल्दी बनेंगे, तो ये प्लस पॉइंट है। और अगर हम नौकरी की बात करें तो चतुर्थ घर में बैठा हुआ गुरु था, वो नौकरी के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा था, क्योंकि नौकरी में क्या हो रहा था कि प्रॉपर्टी बनाने के योग आ रहे थे, तो अच्छी नौकरी चल रही थी, अच्छा लाभ हो रहा था, तभी तो प्रॉपर्टी बनेगी, गाड़ी के योग आ रहे थे। लेकिन अचानक क्या होगा कि गुरु जो गोचर करेगा 30 मार्च को, उसके बाद उसकी कंपनी में कोई ऐसा बॉस आएगा या उसका कोई ऐसा पार्टनर आ जाएगा या उसका कोई ऐसे साथ में काम करने वाला व्यक्ति आएगा जिसके साथ उसकी जो है वो बनेगी नहीं, और कहीं ना कहीं दोनों के बीच में तनाव होगा और वो कंपटीशन क्रिएट होगा, वहां पे उस जातक को परेशानी आ आनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि ये यहाँ पे जो है वो आपका जो अगर हम छठे घर को देखें नौकरी को, तो इसका ये 12वां घर है, और अगर आपका इसी प्रकार व्यवसाय है तो इसका ये 11वां घर है, तो कंपटीटर बनता है। तो यानी कि आपको यहाँ पे इस तरह के परेशानियों के योग नजर आते हैं। तो आप इस तरह से थोड़ा सा अपनी नौकरी में ध्यान दें कि भाई 30 मार्च के लगभग अगर कोई इस तरह की घटना होती है तो आप संभल के चलें, गुरु के उपाय करें, और नहीं तो आपको जो है नौकरी से हाथ धोने के भी या नौकरी में बहुत ज़्यादा परेशानी के भी योग आ सकते हैं। तो ये आपके यहाँ पे नौकरी संबंधित योग है। अगर आप अपनी हेल्थ के बारे में, जैसे हमने बच्चे की हेल्थ के बारे में बात की थी, तो उसी प्रकार आप भी अपनी हेल्थ के बारे में सोच सकते हैं कि भाई पंचम घर में गुरु आ रहा है और नीच का हो रहा है, तो जातक को हेल्थ से संबंधित परेशानियां आ सकती है।
और हेल्थ के लिए आप जो है वो गुरु के लिए गुरु का यंत्र और गुरु के लिए गाय, गाय को गुड़, इस तरह के दान करें तो आपको लाभ रहेंगे। और इसके पश्चात जातक को जो है वो जुए में, सट्टे में, क्योंकि ये जो घर है ये आपके जुए का, सट्टे का या फिर इस तरह के जो भी खेल होते हैं उनमें भी इंटरेस्ट दिखाता है। और यहाँ पे जो है वो गुरु नीच का हो रहा है और वो चतुर्थेश है, यानी प्रॉपर्टी का कारक है, तो आपकी प्रॉपर्टी लॉस के भी योग बनाता है। तो आप थोड़ा सा संभल जाइए, ध्यान दीजिए और ऐसे किसी घृणित कार्य में न फंसे, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको ये भी कह सकते हैं कि भाई यहाँ पे पहले से मंगल बैठा है जो गुरु का नीच भंग बना देगा, शनि स्वराशि का होके बैठा है पंचम में, आपको तो लॉटरी लगने के योग हैं, आपको तो बड़ा अधिक धन लाभ होगा। लेकिन ये आप समझ लीजिए कि मंगल जो यहाँ पे नीच भंग बना रहा है वो तो कुछ समय में यहाँ से चला जाएगा, लेकिन आप याद रखिए कि यहाँ पे जो गुरु है वो फंस जाएगा और आपको जो है प्रॉपर्टी बिकने और फंसने के योग आ जाएंगे। तो आप ध्यान से सोच समझ के फैसला लें, नहीं तो आपको यहाँ पे नुकसान के योग बन सकते हैं। नीच भंग के और इनके चक्कर में न फंसे, क्योंकि कई बार ज्योतिष समीकरण ऐसे होते हैं कि ग्रहों की दृष्टियां और कुछ ग्रह ऐसे होते हैं जन्म कुंडली में जिनके कारण हम जो है वो ऐसे कार्यों में आ जाते हैं कि भाई हमारा ये नीच भंग भी नहीं बनता है, स्वराशि का है वो भी नहीं बनता है, और यहाँ पे कोई बड़ा ही अशुभ योग बन जाता है जिसके कारण हमें नुकसान हो जाता है। तो आप सोच समझ के इसका फलादेश करें। और इसके पश्चात अगर आप संतान प्राप्ति की कोशिशें कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे लाभ होते हैं। हाँ, नीच का हो रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो पंचम घर में गोचर कर रहा है तो पंचम घर के कुछ परिणाम देगा। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हम सोच रहे हैं कि हमें सीधे तरीके से संतान हो जाए तो उसकी बजाय ये नीच का या वक्री होगा तो हमें कुछ खर्चा करा देगा, जैसे मेडिकली कोई हेल्प कर ली या किसी ज्योतिषाचार्य के द्वारा आपने घर में हवन पूजन करा लिया, उस पर खर्चा कर लिया। तो इस तरह के कुछ खर्चे कुछ नुकसान करके हम अपना वो लाभ भी ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे गुरु जो है वो संतान का कारक होता है, मंगल वहाँ पे बैठा ही है पहले, तो इस केस में आपका नीच भंग जरूर बन जाता है और शनि भी बैठा है तो आपको पुत्र प्राप्ति के योग जरूर बन जाते हैं अचानक। तो आप इस तरह का आकलन जरूर लें। तो ये ये जो गुरु के गोचर के जो फलादेश हैं, जो परिणाम है, वो मैंने आपको बताए हैं, तो आप देख लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।